हेलो दोस्तों, हमारे YouTube channel enjoy study life YouTube channel में आप सभी मित्रों का बहुत बहुत स्वागत है। तो मित्रों, आज का वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में Rajasthan CHO के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के ऊपर डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, मैंने आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनाए हैं Rajasthan CHO के, जो आपके Rajasthan CHO के पेपर में पूछे जा सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा विटामिन आंवले में प्रचुर मात्रा में मिलता है? तो दोस्तों, आपसे क्वेश्चन में पूछा है कौन सा विटामिन आंवले में प्रचुर मात्रा में मिलता है। तो दोस्तों, जो आंवला है उसमें कौन सा विटामिन प्रचुर मात्रा में मिलता है, मतलब सबसे अधिक मिलता है? Vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D. तो मित्रों, इसका राइट आंसर बताएं, फटाफट इसका राइट आंसर बताएं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विटामिन सी। क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा विटामिन सी। तो दोस्तों, जो आंवले में प्रचुर मात्रा में मिलता है वो विटामिन सी मिलता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा विटामिन सी। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा विटामिन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य के शरीर का सामान्य रक्तदाब कितना होता है? तो दोस्तों, आपसे क्वेश्चन में पूछा है मनुष्य के शरीर का सामान्य रक्तदाब कितना होता है? 40 से 120 मिलीलीटर, 80 से 120 मिलीलीटर, 90 से 125 मिलीलीटर, 100 से 130 मिलीलीटर। तो दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर बताएं। दोस्तों, इसी प्रकार के क्वेश्चन आपके Rajasthan CHO के पेपर में पूछे जाते हैं। और दोस्तों, ये question very very important question है जो आपके Rajasthan CHO के पेपर में आ सकते हैं। तो बताएं इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। इसका करेक्ट आंसर, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 80 से 120 मिलीलीटर। क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर है 80 से 120 मिलीलीटर। मनुष्य के शरीर का सामान्य रक्तदाब 80 से 120 मिलीलीटर होता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 80 से 120 मिलीलीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, पायरिया रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? दोस्तों आपसे क्वेश्चन पूछा जो पायरिया रोग होता है वो शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? दोस्तों जो पायरिया रोग है वो शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? आपसे क्वेश्चन में इस प्रकार से पूछा है, हृदय को, आंतें को, दांत व मसूड़े को, यकृत को। तो बताएं इसका राइट आंसर, फटाफट इसका राइट आंसर बताएं। तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा दांत व मसूड़ों को। क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा दांत व मसूड़ों को। पायरिया रोग शरीर के दांत व मसूड़ों को प्रभावित करता है, जिसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मित्रों दांत व मसूड़े। क्या मसूड़े हो जाएंगे, जिसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मसूड़े। नेक्स्ट क्वेश्चन, आयोडीन की कमी के कारण क्या होता है? अब आपसे पूछा है आयोडीन की कमी के कारण क्या होता है। तो मित्रों जो हम हमारे शरीर में आयोडीन की कमी हो जाती है तो कौन सा रोग होता है उसके बारे में पूछा है। मधुमेह रोग, घेंघा रोग, हाथी पांव रोग, कैंसर। तो मित्रों बताएं, अगर दोस्तों आपको इन क्वेश्चनों का राइट आंसर आता है तो हमारे कमेंट्स बॉक्स में इनका राइट आंसर ज़रूर दीजिएगा। तो बताएं इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। इसका राइट आंसर, इसका राइट आंसर हो जाएगा घेंघा रोग। क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा घेंघा रोग। आयोडीन की कमी के कारण घेंघा रोग हो जाता है दोस्तों। घेंघा रोग, ये रोग गले का दोस्तों जो घेंघा रोग हो जाता है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा घेंघा रोग। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल का दौरा किस कारण से होता है? अब आपसे क्वेश्चन पूछा है जो दिल का दौरा होता है, दिल का दौरा पड़ता है, आपने सुना भी होगा, तो यह किस कारण से हो, होता है? हृदय पर जीवाणु का हमले हमले के कारण, हृदय गति का रुक जाना, हृदय में रक्त आपूर्ति की कमी के कारण, अज्ञात कारणों से हृदय में बाधा आना। तो बताएं इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, फटाफट कमेंट करें। इसका राइट आंसर आपको सभी को मालूम होगा, फटाफट इसका राइट आंसर बताएं, फटाफट इसका राइट आंसर बताएं दोस्तों। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हृदय में रक्त की आपूर्ति की कमी के कारण। क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा हृदय में रक्त की आपूर्ति की कमी के कारण। दिल का दौरा दोस्तों हृदय, हृदय में रक्त आपूर्ति आपूर्ति की कमी के कारण दिल का दौरा पड़ता है, दिल का दौरा होता है। थैंक यू दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब और साथ में ही बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दे, ताकि दोस्तों हमारी आने वाली नेक्स्ट वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों कल मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए क्वेश्चनों के साथ। दोस्तों अगर आप कर रहे हैं Rajasthan C H O, M P C H O, U P C H O, N M, G N M, NORCET की तैयारी, तो दोस्तों हमारी ऐप है गूगल प्ले स्टोर पर H T M K academy, H T M K academy app है दोस्तों हमारी। वहाँ से आप एच टी एम के एकेडमी को डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर से। दोस्तों वहाँ पर इन सभी का कोर्स उपलब्ध है और दोस्तों बहुत ही कम कीमत में कोर्स उपलब्ध है हमारी ऐप पर। दोस्तों आप इसे एच टी एम के एकेडमी को गूगल प्ले स्टोर से बाय करें। थैंक यू दोस्तों, कल मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।